दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप सभी किस प्रकार से uti pan card को डिजिटल रूप में करेक्शन कर पाएंगे बायोमेट्रिक और ओटीपी से यूटीआई के माध्यम से। हमारे पोर्टल में एक बार फिर से बड़ा बदलाव हो चुका है, uti पैन सर्विस अपडेट हो चुकी है। अब आप सभी यूटीआई के माध्यम से Pan Card को अपडेट कर पाएंगे बायोमेट्रिक के माध्यम से और फिंगरप्रिंट के माध्यम से। आपको कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड कर नहीं करना होगा और ना ही आपको कोई डॉक्यूमेंट कहीं पर भी भेजने की आवश्यकता है। अब आप सभी मात्र पाँच मिनट में ही लोगों के Pan Card में करेक्शन कर पाएंगे। करेक्शन करने के लिए सबसे पहले आप सभी को अपनी आईडी पासवर्ड से इस पोर्टल के अंदर लॉगिन हो जाना है। जिन लोगों के पास इस पोर्टल का आईडी पासवर्ड नहीं है, इसका Registration Link मैं आपको अपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। सबसे पहले आप लोग उस पर क्लिक करके रजिस्ट्रेशन कर लेना और अपनी आईडी को बना लेना। आईडी बन जाने के बाद आप सभी जो है इसके अंदर लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने के बाद यहाँ पर आपको नई सर्विस देखने को मिल जाएगा यूटीआई 2.0, जो हमारे पहले की जितने भी भाई हैं जो कि इस आईडी को यूज कर रहे हैं उन सभी के लिए काफ़ी अच्छी अपडेट है। यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ध्यान रखना है कि इस पर क्लिक करने से पहले आपको अपने वॉलेट के अंदर बैलेंस को ऐड कर लेना है, नहीं तो इस पर आप क्लिक नहीं कर पाएंगे। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे वॉलेट में यहाँ पर एक सौ पंद्रह रुपये है और मुझे अभी फ़िलहाल जो है अपने एक Pan Card को करेक्शन करना है, ठीक है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको करना क्या है कि यहाँ पे वॉलेट पे क्लिक करके आप जो है बैलेंस को ऐड कर लेंगे। बैलेंस को ऐड कर लेने के बाद आप सभी स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे और यहाँ पे फिर आपको यूटीआई 2.0 वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देगा। पहला ऑप्शन दिखाई देगा अप्लाई Pan Card, आपको इसी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं तो आप सभी के सामने नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। लॉगिन टू यूटीआई पोर्टल, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देंगे, क्लिक करने के बाद आप सभी के सामने UTI TSL PAN service जो है ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे जब फर्स्ट टाइम आएंगे तो यहाँ पर आपको बड़े-बड़े अक्षर में क्लिक here for registration लिखा रहेगा। उस पर क्लिक करके आपको अपनी बेसिक डिटेल डाल देनी है, जैसे कि आपका नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी आपसे मांग करेगा। तो उसको डाल के जैसे ही सबमिट करेंगे तो आप इसके अंदर तुरंत ही रजिस्टर्ड हो जाएंगे सक्सेसफुल, जिसके बाद फिर आप सभी का पैनल इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। एक चीज़ का विशेष ध्यान रखना है कि जब ये पैनल ओपन हो जाए दोबारा इसको आपको कट नहीं करना है, अन्यथा जो आपकी वॉलेट में बैलेंस थे वो जो बैलेंस कट चुका है और फिर ये पेमेंट जो है आपका अगले दिन मॉर्निंग में रिफंड आएगा। तो इसीलिए आपको ये ध्यान रखना है कि पैनल ओपन होने के बाद इसको दोबारा से कट नहीं करना है जब तक कि आप अपना पैन की प्रक्रिया को कंप्लीट नहीं कर लेते हैं। अब यहाँ पर आपको pan correction करने के लिए अप्लाई चेंज करेक्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा request for change correction in PAN database, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप सभी के सामने इस प्रकार से इंटरफेस आएगा, फिजिकल एप्लीकेशन इंस्ट्रक्शन, इस पर आप जो है ओके पर क्लिक करेंगे।
और यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देगा, फिजिकल मोड और यहाँ पर डिजिटल मोड। तो अगर आप फिजिकल मोड से करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि आप सभी किस प्रकार से डिजिटल मोड के माध्यम से पैन कार्ड को करेक्शन कर सकते हैं यूटीआई के थ्रू, बायोमेट्रिक या ओटीपी के माध्यम से। इसमें कोई भी डॉक्यूमेंट आपको कहीं पर भी भेजने की आवश्यकता नहीं होती है। तो यहाँ पे हम डिजिटल मोड पे क्लिक करेंगे और इसके बाद फिर इसको हम ओके पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर और यहाँ पर फिर आपको पैन कार्ड नंबर डाल देना है। पैन कार्ड नंबर डालने के बाद आप यहाँ आएंगे और यहाँ पर आपको both physical PAN card and e PAN card पे क्लिक करना है और फिर आपको यहाँ पर सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आप सभी के सामने इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। आप इसको ओके पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है पर्सनल डिटेल। तो इस पर आप सबसे पहले टाइटल का सिलेक्शन करेंगे इस प्रकार से। इसके बाद यहाँ पर उसका लास्ट नेम डालेंगे, फर्स्ट नेम डालेंगे, मिडल नेम डालेंगे। फिर नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा पेरेंट डिटेल में। पेरेंट डिटेल में आपको उनके फादर का डिटेल फिल कर देना है। और इसके बाद यहाँ पर आएंगे, मदर नेम ऑप्शनल है तो चाहे आप डालें या डालें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। और इसके बाद इस पर क्लिक करके आपको फाद, Father Name पे क्लिक करना है कि आप अपने पैन कार्ड पे किसका नाम प्रिंट करना चाहते हैं। तो यहाँ सबको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे अदर डिटेल में डेट ऑफ बर्थ डालना है, जेंडर का सिलेक्शन करना है और यहाँ पे स्टेट्स का चूज़ कर लेना है। यहाँ पे आपको आधार नंबर डाल देना है और ध्यान रखना है आपको पैन कार्ड में क्या चीज़ करेक्शन करना है। अगर आपको नाम करेक्शन करना है तो नाम पे टिक करेंगे। अगर आप Father Name correction करना चाहते हैं तो Father Name पे क्लिक करेंगे। और अगर आप यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ करेक्शन करना चाहते हैं तो डेट ऑफ बर्थ पे क्लिक करेंगे। जेंडर करेक्शन करना चाहते हैं तो यहाँ पर जेंडर पर क्लिक करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर जो भी आपको करेक्शन करना है उस पर आपको टिक करना है। टिक करने के बाद फिर आपको यहाँ पर नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद फिर आप सभी के सामने इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा डॉक्यूमेंट डिटेल में। अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देगा। अगर आप सभी पैन कार्ड में करेक्शन कर रहे हैं तो इस पर करेक्शन इन नेम पे क्लिक करेंगे और अगर आप सभी पैन कार्ड में पूरा का पूरा नाम चेंज कर रहे हैं तो चेंज नेम पे क्लिक करेंगे। तो इस पर क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पर आपको सेलेक्ट चेंज नेम में प्रूफ में आपको ये चीज़ें देनी होगी। इनमें से कोई एक डॉक्यूमेंट आप लगा सकते हैं, लेकिन मुझे यहाँ पे करेक्शन करना है तो यहाँ पे हम करेक्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा पैन प्रूफ में। तो इसमें आपके पास अगर पैन कार्ड की कोई कॉपी है तो उसका सिलेक्शन करेंगे, अदरवाइज आपको यहाँ पे नो डॉक्यूमेंट पे क्लिक करना है और फिर आपको यहाँ पर मेक पेमेंट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे आप मेक पेमेंट पे क्लिक कर देते हैं, मेक पेमेंट पे क्लिक करने के बाद आप सभी के सामने इस प्रकार से पेमेंट पेज आ जाएगा। आपके जो वॉलेट का पिन है वो वन टू थ्री फोर रहेगा, क्योंकि पोर्टल के अंदर ये नई सर्विस को लॉन्च किया गया है तो ऑटोमेटिक डिफ़ॉल्ट रूप में सभी लोगों का पिन कोड एक दो तीन चार रख दिया गया है। आप लोग बाद में चाहें तो उसको चेंज भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपके वॉलेट का जो पिन है वो एक दो तीन चार रहेगा, तो यहाँ पे हमने वॉलेट का पिन डाल देंगे एक दो तीन चार और यहाँ पे हम मेक ए पेमेंट पर क्लिक कर देंगे। जैसे हम यहाँ पे मेक एंड पेमेंट पे क्लिक करेंगे, इस पे इसके बाद हमारा जो पेमेंट है सक्सेसफुली यहाँ पर आपके वॉलेट से कट जाएगा। कट जाने के बाद आप सभी के सामने इस प्रकार से इंटरफेस आएगा, आधार ऑथेंटिकेशन, आप यहाँ पर ओके पर क्लिक कर देंगे। और इसके बाद फिर आपको यहाँ पर ओटीपी का चयन करना है, क्योंकि हम ओटीपी लेने वाले हैं, ठीक है। तो अगर आप बायोमेट्रिक से करना चाहें तो बायोमेट्रिक भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। हम ओके पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम जो है यहाँ पर आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं जो हमने आधार नंबर डाला था उस नंबर पर एक ओटीपी जा चुका है। उस ओटीपी को आपको यहाँ डालना है और इसके बाद आपको टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और फिर आपको यहाँ पर सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। ओटीपी वेरिफिकेशन हो जाने के बाद फिर आप सभी के सामने इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। अब इसे आप इस प्रकार से स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे तो ऑटोमेटिक ही यहाँ पर जो आधार कार्ड में डिटेल थी उसको यहाँ पर ले लिया गया है। अब इस प्रकार से आप नीचे आएंगे और यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट डिटेल में आपको इस प्रकार से इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको इंडिया सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर चलिए हम इंडिया को सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट करने के बाद फिर आप सभी को यहाँ पर उसका कॉन्टैक्ट नंबर डाल देना है और यहाँ पर आपको एक ईमेल आईडी डाल देना है। इसके बाद फिर आपको यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद फिर आप सभी के सामने इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। आप यहाँ पर नीचे आएंगे, इसके बाद इसको आपको छोड़ देना है। यहाँ पे वेरिफिकेशन टाइप में आपको आना है और यहाँ पर आपको हिम सेल्फ का सिलेक्शन करना है और हमने प्लेस का नाम डाल दिया है। प्लेस का नाम डालने के बाद यहाँ पर जो है आप क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक ही एप्लीकेंट का नाम आ जाता है और यहाँ पर सिलेक्ट नो ऑफ डॉक्यूमेंट पे क्लिक करके आपको यहाँ पर वन को सिलेक्ट करना है और इसके बाद फिर आपको यहाँ पर सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पे सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देते हैं तो आप सभी के सामने इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। तो इस प्रकार से थोड़ा सा यहाँ पर आपको वेट करना है। इसके बाद फिर आपको यहाँ पर उस एप्लीकेंट का आधार कार्ड नंबर डालना है और यहाँ पर फिर आपको गेट ओटीपी पर क्लिक कर लेना है। गेट ओटीपी पे क्लिक करने के बाद आपके उस नंबर पर ओटीपी चला जाएगा। ओटीपी आप यहाँ डालेंगे, यहाँ पे आपको टिक कर देना है और इसके बाद यहाँ पर आपको सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे सबमिट करेंगे, सबमिट होने के बाद आपका एप्लीकेशन प्रोसेसिंग होगा। यहाँ पे लगभग आपको 30 से 40 सेकंड का वेट करना है और इसके बाद फिर आप सभी का इस प्रकार से फॉर्म सी एस एफ जो है आप सभी के समय निकल के आ जाएगा। अब आपका काम पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। आप इस रिसिप्ट को यहाँ से जो है डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ से इसको आप प्रिंट कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ से इसको प्रिंट कर लेते हैं। प्रिंट कर लेने के बाद फिर आप सभी को इसको जो है डाउनलोड कर लेना है। इसको प्रिंट कर लेने के बाद आप उसको कस्टमर को दे देना है और यहाँ पर आपको डाउनलोड साइनिंग पैन फॉर्म आएगा, आप इस पर क्लिक करके इसको भी डाउनलोड कर लेंगे और यहाँ पर आप क्लिक करके इसको ओपन कर सकते हैं। जब आप इसको ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद आपका जो डाउनलोड होगा फॉर्म ये कुछ प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाएगा, कुछ इस प्रकार से। और यहाँ पे आप सभी का ये एप्लीकेशन फॉर्म इस प्रकार से आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे आपका काम कंप्लीट हो चुका है। आप उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे से समझ गए हैं। और बाई चांस मान लीजिए कि आप Pan Card में करेक्शन कर रहे हैं और किसी कारण से आपका पेज कट गया या कुछ हुआ, तो इस केस में आप यहाँ पे पेंडिंग सेटअप एप्लीकेशन पे क्लिक करके दोबारा से उस पेज पे जाके काम को कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी facility R K N S D L portal में लॉन्च हो चुकी है, तो आप लोग ज़रूर इस फैसिलिटी का फ़ायदा उठाएं और काफ़ी अच्छे से आप लोग इसमें आप काम कर पाएंगे। उम्मीद करते हैं कि आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। तो चलिए फिर मिलते हैं आपको एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टाटा एंड गुड बाय।